नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका चैनल पर। प्यारे विद्यार्थियों, पावर सिस्टम की क्लास है आज ये सिक्स, ठीक है, आज ये छठी क्लास है। अगर इससे पहले कि आपने पांचों क्लास नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी क्लासेस के लिंक अपलोड है, आप यहाँ से जाकर देख सकते हैं। बढ़ते हैं आज के क्वेश्चन फर्स्ट की तरफ और ओवरऑल 49 क्वेश्चन की तरफ। Non conventional method of power generation is are, क्या हुआ इसका मतलब? विद्युत उत्पादन के गैर परंपरागत विधियाँ है। आपके सामने चार ऑप्शन है। ऑप्शन है सोलर पावर जनरेशन, सौर विद्युत उत्पादन। ऑप्शन बी थर्मोनिक कन्वर्टर्स, तापायनिक परिवर्तन। Option C both of the above, उपरोक्त दोनों। Option D none of the above, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C both of the above, यानी कि उपरोक्त दोनों। तो क्वेश्चन नंबर 49 का आपका राइट आंसर हो जाएगा option C is the correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। An industrial consumers has a load pattern of 2000 kilowatt 0.8 lakh for 12 hours and 1000 kilowatt unity power factor for 12 hours. The load factor is, एक औद्योगिक उपभोक्ता के पाठ 12 घंटे के लिए 2000 किलोवाट 0.8 और 12 घंटे के लिए 1000 किलोवाट एकता शक्ति गुणांक भार पैटर्न है, ठीक है। तो भार कारक क्या है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है। ऑप्शन है 0.5, ऑप्शन बी 0.75, ऑप्शन सी 0.6, ऑप्शन डी 2। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option C, option C 0.6 is the correct answer of the question number 15। प्यारे विद्यार्थियों, अगर ऐसे न्यूमेरिकल क्वेश्चन का आप डिटेल्स में सॉल्यूशन चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। आगे से पीडीएफ में हम इनके सॉल्यूशन की स्लाइड भी ऐड कर देंगे। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question, diversity factor is the ratio of, जो विविधता है उसके कारक का अनुपात है। चार ऑप्शन आपके सामने। ऑप्शन है sum of maximum demand of consumers is system maximum demand, यानी कि उपभोक्ताओं की अधिकतम मांग और प्रणाली की अधिकतम मांग अनुपात में रेशियो यानी कि divided. Option B maximum demand of consumers upon average demand, Hindi में क्या हो जाएगा? उपभोक्ताओं की अधिकतम मांग और औसत मांग। Option C demand of all consumers upon average demand, सभी उपभोक्ताओं की मांग और औसत मांग। Option D none of this, इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन Option A sum of maximum demand of consumers systems maximum demand यानी कि उपभोक्ताओं की अधिकतम मांग अपॉन में प्रणाली की अधिकतम मांग, ठीक है, प्रणाली की अधिकतम मांग। क्वेश्चन नंबर 51 का राइट आंसर हो जाएगा आपका option A is the correct answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the product of diversity factor and maximum demand is, विविधता कारक और अधिकतम मांग उत्पाद है। ऑप्शन है एवरेज डिमांड, औसत मांग। Option B sum of consumers maximum demand, उपभोक्ताओं की अधिकतम मांगों का योग। ऑप्शन सी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी, स्थापित क्षमता। ऑप्शन डी जनरेटेड कैपेसिटी यानी कि उत्पन्न क्षमता, ठीक है, जनरेटेड कैपेसिटी उत्पन्न क्षमता। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा option B sum of consumers maximum demand. Hindi में क्या हो जाएगा? उपभोक्ता की अधिकतम मांगों का योग। तो क्वेश्चन नंबर 52 का राइट आंसर हो जाएगा option B is the correct answer. Next question, next question है आपका आपके स्क्रीन पर। The rated voltage of three phase power system is given as, यानी कि त्रिचरण विद्युत प्रणाली का रेटेड वोल्टेज के रूप में दिया जाता है। ऑप्शन है R M S phase voltage, option B peak phase voltage, option C R M S line to line voltage, option D peak line to line voltage. तो आप, आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा option C R M S line to line, ठीक है, लाइन टू लाइन हो जाएगा, R M S line to line. फिर क्वेश्चन नंबर 53 का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है in underground cables which component have high insulating properties but absorbs moisture, ठीक है, इसका क्या हो गया हिंदी में, अंडरग्राउंड केबल में से किस ऊर्जा में अधिक इंसुलेटिंग गुण होता है लेकिन वह नमी को सोख लेता। ऑप्शन है polyvinyl chloride, option B conductor मतलब चालक, option D vulcanised rubber, option D cross linked polyethylene मतलब क्रॉस लिंक्ड पॉलीथीन, ठीक है। तो आपका इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C vulcanised rubber is the correct answer. Question number 55। Next question, question 56, a string insulator has 5 unit. The voltage across the bottom most unit in 25% of the total voltage. The string efficiency, मतलब कि आपको न्यूमेरिकल बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें आपको स्ट्रिंग रोधक है उसमें 5 इकाइयाँ दी हुई है। सबसे अधिक इकाई के नीचे स्थित वोल्टेज कुल वोल्टेज का 25% स्ट्रिंग 25% आपको टोटल दिया हुआ और आपसे उन्होंने क्या पूछी, स्ट्रिंग एफिशिएंसी पूछी, ठीक है ना। स्ट्रिंग एफिशिएंसी पूछी कि what is the string efficiency. चार ऑप्शन आपके सामने, ऑप्शन ए 25%, ऑप्शन बी 50%, ऑप्शन सी 80% और ऑप्शन डी 75%। तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा option number, option number C 80% is the correct answer of the question number 56। प्यारे स्टूडेंट, कंटेंट पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक अवश्य करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर ले ताकि जैसे ही नेक्स्ट क्लास अपलोड हो सबसे पहले आप तक वो पहुंच जाए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The daily energy produced in thermal power station is 722 at a load factor 0.6. What is the maximum demand of the station? Thermal power station में उत्पादित दैनिक ऊर्जा 0.6 के भार कारक 720 यानी कि 720 मेगावाट पावर स्टेशन है। इसकी अधिकतम मांग क्या होगी? मैक्सिमम डिमांड अपने से पूछा है कि मैक्सिमम डिमांड क्या होगी, what is the maximum demand. Option है 50 megawatt, option B 30 megawatt, option C 72 megawatt, option D 720 megawatt. Option A 50 megawatt, ठीक है, 50 मेगावाट। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है 58, which factor is the ratio of the sum of the individual maximum demand of the various subsystem of a system to the maximum demand the whole system. कौन सा गुण किसी प्रणाली के विभिन्न सब सिस्टम के इंडिविजुअल अधिकतम डिमांड की योग और पूरे प्रणाली के अधिकतम डिमांड का अनुपात है? चार ऑप्शन आपके सामने। ऑप्शन है कैपेसिटी फैक्टर, क्षमता कारक, ऑप्शन बी डाइवर्सिटी फैक्टर, विविधता कारक, option C demand factor, demand कारक, ऑप्शन डी लोड फैक्टर, भार कारक। तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा option number B diversity factor, विविधता कारक is the correct answer of the question number 58। Next, next question, a power plant has a maximum demand of 12 megawatt. The load factor is 50% and the plant factor is 40%. The operating reserve is, operating reserve आपसे पूछा है। एक बिजली संयंत्र की अधिकतम मांग 15 मेगावाट है, भार कारक 50% है, ठीक है, 50% है, और प्लांट कारक आपको दिया हुआ वो 40% है। तो आपसे ऑपरेटिंग रिजर्व की पूछा है कि ऑपरेटिंग रिजर्व इसका क्या होगा स्टार्टिंग। प्यारे विद्यार्थियों, पावर सिस्टम है तो इसमें न्यूमेरिकल क्वेश्चन आपसे ज़्यादा पूछते हैं, थ्योरिकल पार्ट इसमें कम है। सेवेंटी रेशियो आप थ्री ले सकते हो, सेवेंटी न्यूमेरिकल है और थर्टी थ्योरेटिकल। ऑप्शन है three point zero megawatt, option B three point seven five megawatt, option C six point zero megawatt, option D seven point five megawatt. इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा question number, sorry question number fifty nine का राइट आंसर हो जाएगा option B three point seven five megawatt, ठीक है, इज़ द करेक्ट आंसर. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपका अगला क्वेश्चन है, gas turbine can be brought to the bus bar from cold in about. जो गैस टरबाइन है को ठंड में बस बार में लाया जा सकता है, किस में लाया जा सकता है? टू मिनट में, थर्टी मिनट्स में, ठीक है, कि एक घंटे में, कि टू आवर्स में। तो आपको इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? आपका राइट आंसर हो जाएगा option number A. Option number A two minutes is the correct answer of question number sixty, ठीक है, टू मिनट्स में इसको लाया जा सकता है, यानी कि one twenty second. Next question, within the boiler of thermal power station the steam has highest temperature in. Thermal power station के बॉयलर के भीतर भाप में उच्च उच्चतम तापमान होता है। ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन है आपका और मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन भी है, ठीक है। चार ऑप्शन है आपके सामने। ऑप्शन है water tubes, option B water walls, option C water drums, option D super heater. तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option D super heater is the correct answer of question number sixty one. यानी कि जो थर्मल पावर स्टेशन के बॉयलर है उसमें भीतर भाप में उच्चतम तापमान होता है सुपर हीटर, ठीक है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। आपके सामने क्वेश्चन है, compare to turbines in conventional coal fired thermal station nuclear power plant turbines uses steam at. मतलब क्या हो गया इसका, जो पारंपरिक कोयले से चलने वाले थर्मल स्टेशन है में टरबाइन की तुलना में परमाणु जो ऊर्जा संयंत्र है टरबाइन के भाग का उपयोग होता है। ऑप्शन है higher pressure and lower temperature, उच्च दबाव और कम तापमान। Option B lower pressure and temperature, कम दबाव और तापमान। Option C higher pressure and temperature, उच्च दबाव और तापमान। Option D lower pressure and higher temperature, कम दबाव और उच्च तापमान। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B. Option B is the correct answer of question number sixty two. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Which among the following countries have biggest coal reserve in the world? निम्नलिखित में से किस देश में विश्व का सबसे बड़ा कोयला भंडार है? यह आज की क्लास का सेकेंड थ्योरेटिकल क्वेश्चन और मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन, मतलब इसको छाप लो। अपकमिंग एग्जाम, खासकर mppeb जो करा रही है सब इंजीनियर एग्जाम, ठीक है, सब इंजीनियर का पेपर, उसमें तो ये आपको देखने को 100% मिलेगा। चार ऑप्शन है, ऑप्शन है Russia, option B India, option C America, United State of America, option D Australia. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option C United State of America. ठीक है, अमेरिका में सबसे अधिक कोयला पाया जाता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और आज की क्लास का नहीं नहीं इसका राइट, सॉरी विद्यार्थियों, इसका राइट आंसर है इंडिया, ऑप्शन बी, इंडिया में सबसे अधिक कोयला पाया जाता है। ठीक है, option B is the correct answer of question number 63। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है the drive that suitable for mines where explosive gas exist is a, मतलब वहाँ ड्राइव निम्न है जो खानों के लिए उपयुक्त होती है जहाँ विस्फोटक गैसें मौजूद है। चार ऑप्शन आपके सामने, petrol engine, diesel engine, steam engine, battery engine. तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option number C steam engine. ठीक है, steam engine is the correct answer of question number 64। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और आज की क्लास का लास्ट क्वेश्चन। प्यारे विद्यार्थियों, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Is usually controlled by a turbine and governor. सामान्य रूप से टरबाइन तथा एक नियंत्रक से नियंत्रित किया जाता है। क्या किया जाता है? पावर फैक्टर किया जाता है कि करंट या फिर फ्रीक्वेंसी या वोल्टेज, इन चारों में से क्या किया जाता है? तो option D voltage is the correct answer, यानी कि सामान्य रूप से टरबाइन तथा एक नियंत्रक है उसमें नियंत्रित किया जाता है वोल्टेज को। ठीक है, तो option D is the correct answer of question number 65। आज की क्लास को इतना ही रखते हैं प्यारे विद्यार्थियों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। अपना ख्याल रखिएगा और अच्छे से पढ़ते रहिए। Thank you for watching this video.